नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्रूब चैनल एश्ट्रो ग्यान में आपका एक बार फिर से हारदिक स्वागत है तो दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं बिछड़ा हुआ प्यार वापिस कैसे पाएं? दोस्तों, अगर आपने भी अपने प्यार को खो दिया है अगर आपका प्यार भी आपको छोड़कर दूर चला गया है अगर आप भी चाहते हैं अपने बिछड़े हुए प्यार को हासिल करना अपने खोए हुए प्यार को फिर से वापिस अपने जिन्दगी मिलाना तो इस वीडियो को अंग्रूर देगा दोस्तो प्यार एक ऐसा एहसास है अगर इंसान को मिल जाता है तो वो सब कुछ भूल जाता है उसके दिमाग में सिरफ एक ही सब्द चलता है प्यार उसका ध्यान कहीं पर नहीं लगता वह अपनी प्यार से दिन राथ बाते करने के लिए दर्फता रहता है वो बाते करते हैं रात पर जाग जाग कर अगर दोस्तो वही प्यार इंसान से दूर चला जाता है तो दोस्तो महानो ऐसा लगता है कि जैसे पहार दूट गया हूँ दोस्तों अगर आप भी चाहते हैं उस बिछड़े हुए प्यार को फिर से अपने जिन्दिगी में हासिल करना उस दोखे बाज इनसान को जिसने आपको दोखा दे दिया है उसको फिर से अपने जिन्दिगी में लाना तो इस वीडियो में जो टोटका बताय जाएगा करने के बाद दोस्तों आपका बिछड़ा हुआ प्यार दोखे बाज इनसान खुद पोन करेगा आपको दोस्तों जो आपको छोड़ कर चला गया है वो आपको मिलने के लिए तडफेगा कोल करने के लिए तडफेगा आपके पास आने के लिए तडफेगा दोस्तों आपने किसी भी सुकरवार के दिन पीपल के दो पत्ते तोड़ लेने हैं दोस्तों जैसे कल सुकरवार है आप कल ही डोड़ का गर सकते हैं एक पत्ते पर आपने सिंदूर से अपने प्यार का नाम लिखना है और दूसरे पत्ते पर काजल से अपने प्यार का नाम लिखना है एक पत्ते को पीपल के पेड़ के निचे दबा देना है और दूसरे पत्ते को आप अपने घर ले आए आपने घर की छट के उपर उटा घर के दबा देना है तोड का 15 दिन तक करें लगातार 15 दिन के बाद आप दोनों जगहें से पत्ते निकाल कर पीपल के पेड़ के पास से और अपने घर की चट के ऊपर से बहते हुए पानी में बहाँ आए और घरवाद पिसाते से में पीछे मुझकर नहीं देखें दोस्तो हर रोज आपने नए पत्ते लेने होगे नाम निकले के लिए हर रोज पीपल के पेड़ को आपने पानी अर्पित करना होगा चीनी मिलाकर और चावल मिलाकर और दोस्तो जो ये टोटका है दो रासियां ऐसी हैं जिनके लिए ये टोटका काम नहीं करेगा अगर दोस्तों आप भी जाते हैं अपने बिछले हुए प्यार को वापिस पाना तो आप हमें अपना नाम और अपने साथी का नाम कमेंट में टाइप करके भीज सकते हैं हम आपको तुरंट रिप्लाइ करेंगे दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें और हमारे यूटूब चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें वीडियो को आँ तक देखने के लिए आप सबी का बहुत बहुत धन्यवाद